आगे के इन्वेस्टिकेशन के लिए इस केस को इस पूरे मामले को CBI के पास देने का रेलवे बोर्ड की तरफ से रेकमेंडेशन किया जा रहा है रेस्क्यू कम्प्लीट होते होते हैं रेस्टोरेशन का काम भी साथ चलने लगा प्रियास ये चल रहा है कि देश कभर में जहां से भी पैसेंजर्जर्ज आये थे जो इस दुरखटणा में रहेरा उनफॉर्ट ली इन सब के परिवार जनों के साथ संपर्क करने का भी रेल्वे के जरिये से राजसरकारों के साथ मिलके पूरी तरह से उसका प्रयास भी चल रहा है बालेशवर में जो दर्दनाग दिर्गटना हुई उसके तुरंट बाद सभी ने मिलके रेलवे ने बालेशुवर के सोरो के बदरग के साथियों ने बंदों ने चिला प्रशाशन ने सब ने मिलके तुरंट रेस्क्यू का काम चलू किया था रेस्क्यू के साथ साथ रेस्टोरेशन का काम कम्प्लीट होते होते हैं रेस्टोरेशन का काम भी साथ चलने लगा और अभी जिस तरह से काम चल रहा है दो लाइन करीब करीब जो मेंन लाइन है उसमें पट्री का काम कम्प्लीट हो गया है उपर विजली के तार का और बाकी स सब चीजों का काम चल रहा है साथ ही साथ आज बालेश्वर में बालेश्वर डिस्टिक्ट हास्पिटल में हो सोरो के मेडिकल में हो बद्रग के मेडिकल में हो और कटक के मेडिकल में सब जगे पेशेंट्स के साथ भी जिस तरह से उनकी अच्छी चिकित्सा की सुविधा हो रही है वो भी देख के आए और सब जगे प्रयास यह चल रहा है कि देश गवर में जहां से भी पैसेंजर आये थे जो इस दुरगटना में रहे अनफॉर्चुनेटली उन सब के परिवार जनों के साथ संपर्क करने का भी रेलवे के जरीय से राजे सरकारों के साथ मिलके पूरी तरह से उसका प्रयास भी चल रहा है जिस जिस situation में ये दुरगटना हुई है जिस situation में दुरगटना हुई है और जो परिस्तितिया है उन सब को ध्यान में रखते हुए जो कुछ अब तक का administrative information मिली है उस सब को ध्यान में रखते हुए आगे की inquiry के लिए आगे की investigation के लिए इस केस को इस कुरे मामले को CBI के पास देने का Railway Board की तरफ से recommendation किया जाए